हेलो दोस्तों, Himachal Pradesh GK यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, मैं एक नया कोर्स स्टार्ट करने जा रहा हूँ हिमाचल प्रदेश की एमसीक्यू सीरीज़। इसमें मैं क्या करूँगा, आपके जो हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के एग्ज़ाम है आगे next year, HP allied services के, HpnaibTehsildar के, ये एग्ज़ाम जब भी होंगे मैं उनके लिए आप लोगों के लिए हिमाचल प्रदेश के एमसीक्यू लेके आया हूँ, एमसीक्यू सीरीज़। ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अगर आप इन्हें अभी कर लोगे तो आपको बाद में दिक्कत नहीं आएगी। तो इनकी प्रैक्टिस आप अभी से कर लीजिए। जो भी मैं क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा उन्हें नोट कर लीजिए ताकि आपको बाद में दिक्कत ना आए, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो भी मैं करवाऊंगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके इन एग्ज़ाम्स के लिए, चाहे वो हिमाचल प्रदेश का कोई भी एग्ज़ाम हो, क्लर्क लेवल तक का ही क्यों ना हो। बाकी आपकी नॉलेज बेस भी ये हेल्प कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि मेरा आने वाला हर एक कोर्स आप तक ईजिली पहुंच सके, और इसे आगे भी शेयर कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है। ठीक है, तो चलो करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है Rambouillet and Spanish Merino. Rambouillet and Spanish Merino ये किस ब्रीड में आती है? मतलब ये जो हमारी रैम्बुलेट और स्पेनिश मेरिनो है, ब्रीडिंग मतलब जो हमारी ब्रीड्स है एनिमल्स की, चाहे वो शिप की है, चाहे याक की है, चाहे हॉर्स की है, चाहे फिश की है, अंगोरा, इनके हमारे ब्रीडिंग फॉर्म है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में। तो इसमें मैंने पूछा है कि ये जो दो किस्में हैं ये, ये ब्रीड्स किन की है ये इन चारों में से। तो जो इसका सही आंसर है दोस्तों, आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है मुझे अपने आंसर कि आपका दस में से कितना स्कोर रहा, क्योंकि आज मैं टोटल टेन क्वेश्चन लेके आया हूँ। इन टेन में से आपका कितना स्कोर रहेगा आपने कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है। तो जो हमारी रैम बुलेट और स्पेनिश मेरिनो ये किसकी ब्रीड है? ये है शिप की। किसकी है? शिप की। तो ये आपने नोट कर लेने हैं सारे क्वेश्चन जो भी मैं आपको करवाऊंगा। सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो Himachal Pradesh state cooperative bank, ये इसकी ब्रांच चंबा में कब खोली गई? जो हमारा हिमाचल प्रदेश स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है, ये हिमाचल का बहुत फेमस बैंक है, इसकी ब्रांच कब हिमाचल प्रदेश में खोली गई, सॉरी चंबा में। तो इसकी जो सही आंसर होगा दोस्तों, आप बताते रहिए आंसर कमेंट सेक्शन में, मैं आपको यहाँ बताऊंगा। एक तरह से आपका ये टेस्ट है कि आपने कितना मतलब कवर किया है सिलेबस, कितना आपने पढ़ा है हिमाचल प्रदेश का। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा, सॉरी ये नहीं है, सिक्स अप्रैल नाइनटीन सिक्सटी फाइव, जो इसकी पहली ब्रांच चंबा में खोली गई थी Himachal Pradesh state cooperative bank की सिक्स अप्रैल नाइनटीन सिक्सटी फाइव में। एक और है S B I, S B I की ब्रांच इससे पहले खुली थी चंबा में नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। ये भी आपको पता होना चाहिए कि एस बी आई की ब्रांच नाइनटीन फिफ्टी सेवन में खुली थी। बाकी रही बात Himachal Pradesh state cooperative bank की, ये हमारी सिक्स अप्रैल नाइनटीन सिक्सटी फाइव में खुली थी इसकी ब्रांच।
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, at the rate Himachal Pradesh underscore G K आप सर्च कर सकते हैं और मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ भी मैं अपने क्वेश्चंस डालता रहता हूँ करंट अफेयर्स से रिलेटेड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, किन्नौर में घर में लड़का होने पर एक फेस्टिवल मनाया जाता है जिसमें वो अपने गांव के देवता को बकरी भेंट करते हैं, उस फेस्टिवल का क्या नाम है? तो किन्नौर का एक कोई फेस्टिवल है जिसमें ये नॉर्मली वैसे काफ़ी हिली एरियाज है जहाँ ये फेस्टिवल, फेस्टिवल नहीं मतलब ये रीत निभाई जाती है, इसमें जो गांव का लोकल देवता होता है, कुल देवता बोलते हैं जिन्हें, वहाँ गोट को भेंट किया जाता है, बकरी को। कई जगह ये अब तो बैन है ऑल ओवर, लेकिन अभी भी शायद कई जगह एरियो में है। तो ये कौन सा है फेस्टिवल, किन्नौर की बात है, तो उस फेस्टिवल का क्या नाम है ये आपको बताना है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, बाकायांग, उखयांग, भगंत या जानेखांग। तो इन चारों में से कौन सा आंसर है आप ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में जी अगर आपको आता है। बाकी इसका जो सही आंसर है वो है उखयांग। उखयांग फेस्टिवल जब भी लड़का होता है किन्नौर में, गांव में, तो वहाँ कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है? उखयांग फेस्टिवल। कौन सा? उखयांग। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने नोट करना है। बात करें इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट की, तो ये हमारा न्यू दिल्ली में है। कहाँ है ये? न्यू दिल्ली में। आपको ये पता होना चाहिए कि ये कहाँ पे है, तो ये न्यू दिल्ली में है। तो Indian research agriculture research institute ने वेजिटेबल रिसर्च स्टेशन कुल्लू में स्थापित किया था। ये कहाँ किया था? कुल्लू में कहाँ किया था? कुल्लू के चार एरिया थे, कटरेन, हमता, कूना या सैंज में। इन चारों एरियो में कहाँ किया था ये भी आपको पता होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वेजिटेबल रिसर्च स्टेशन कुल्लू में कहाँ स्थापित किया गया है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जहाँ लॉन्च किया गया है वो है, स्थापित किया गया है कैटरिन। कैटरिन इसमें कतरे, कतरे बोलते हैं इसको हिंदी में, कतरे जगह है ये, कतरे जगह, ये हमारी कतरे नग्गर तहसील है जो कुल्लू की नग्गर तहसील, उसमें पड़ता है। ये गांव है कतरे, यहाँ हमारा वेजिटेबल रिसर्च स्टेशन कुल्लू स्थापित किया गया है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, मोरावियन मशीनरीज थी जो हमारी मोरावियन मशीनरीज, इन्होंने पोटैटो मतलब आलू की और बाकी सब्जियों की किलोंग जो लाहौल स्पीति में है स्थापित, वहाँ इन्होंने स्थापना, उनको स्थापित किया था, उनकी मतलब खेती की थी, मतलब सबसे पहले जिन्होंने वहाँ उसको लागू किया था, स्थापित किया था, तो वो मोरावियन मशीनरीज ने किया था इनको। तो वो कौन से सन में किया था उन्होंने, तो ये आपको बताना है। Nineteen eighty, sorry eighteen seventy one, nineteen zero five, eighteen sixty one या एटीन फिफ्टी सेवन। तो इन चारों में से जो सही ऑप्शन है इसका वो है आपका एटीन फिफ्टीन सेवन। जो एटीन फिफ्टी सेवन में मोरेवियन मिशनरीज थी, उन्होंने पोटैटो की खेती स्थापित की थी। कहाँ पे? किलोंग में। तो आपसे ये क्वेश्चन अलग तरीके से भी पूछ सकते हैं कि ये मोरेवियन मशीनरीज ने पोटैटो कौन से डिस्ट्रिक्ट में सबसे पहले स्थापित किए थे, तो इसमें लाहौल स्पीति हो सकता है, लाहौल स्पीति आपका इसमें आंसर होगा अगर आपसे पूछी जाए डिस्ट्रिक्ट। अगर पूछा जाए कि लाहौल स्पीति में कहाँ, तो आप उसको क्या बोलेंगे? किलोंग में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने इसे पढ़ लेना है, नोट कर लेना है। सेंटा रोजा एंड मैरिकोजो, ये किसी फल की वैरायटीज़ है, मतलब फल की वैरायटीज़ है, तो इनमें से वो कौन सी है? सेंटा रोजा एंड मैरिकोजो, ये ऑरेंज की वैरायटी है या पलम की या एप्पल की या वॉलनट की, तो इन चारों में से किसकी वैरायटीज़ है ये जो मतलब नेम एक तरह से लिया जाता है, तो वो है इसका सही आंसर पलम। जो हमारी सेंटा रोजा और मैरिकोजो है ये किसकी प्रजाति है? पलम की, पलम की प्रजाति है ये वैरायटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जानेकांग एंड जानेटांग, ये किन्नौर में किस तरह की शादी है? जानेकांग जानेटांग मतलब किन्नौर में एक मैरिज जो तरह तरह की मैरिज होती है, love marriage, forceful, air arranged और हर मैरिज, चार तरह की वहाँ होती है मैरिज। तो उनमें अलग अलग नाम दिए गए हैं हर एक मैरिज को, तो उसमें से जानेकांग और जानेटांग किसे कहा गया है ये आपको बताना है। तो दोस्तों जो जानेकांग और जानेटांग है ये किसे कहा जाता है? अरेंज मैरिज को। किसे कहा जाता है? अरेंज मैरिज को। बाकी बात करें लव मैरिज की, तो जो हमारी लव मैरिज होती है, लव मैरिज में हमारी यही एक दमचल शीश, एक दमतंग शीश, ये कुछ अजीब से नाम है। एक है दमतंग, दमचम शीश, ऐसे ही मैं बोल देता हूँ वैसे मोस्टली। एक होता है दमचल शीश और एक होता है दमतंग शीश, जो हमारी लव मैरिज को बोलते हैं। फोर्सफुल की बात करें तो फोर्सफुल में आता है हमारा दरोश, दबदब और न्यमशा दीपांग। कौन कौन सा? दरोश, दबदब एंड न्यमशा दीपांग। ये आपने मैं नोट कर, कर लेना है, मैं आपको ये बता दूंगा बाद में। बाकी उसके बाद आपका जो तीसरा है हर मैरिज। हर मैरिज होती है मतलब किसी की घरवाली, मतलब किसी की वाइफ है उसे शादी कर लेना, मतलब एक अदर। तो ये आपको पता होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि किसी मैरिज को क्या कहा जाता है। लॉर्ड कॉम्बरबेरे जो कमांडर इन चीफ थे कहाँ? ब्रिटिश फोर्स के, उन्होंने शिमला में एक ब्रिज बनाया था, उसका नाम क्या है? तो इसमें लो, लॉर्ड कॉम्बर कॉम्बरमेयर थे जो कमांडर इन चीफ थे, ब्रिटिश फोर्स में रहे होंगे अपने टाइम के, जब भी ब्रिटिश का यहाँ राज था, तो उन्होंने शिमला डिस्ट्रिक्ट में एक ब्रिज बनाया था। तो उस ब्रिज का क्या नाम था वो आपको बताना है कि शिमला में उस ब्रिज का क्या नाम है। Combermere bridge, wooden bridge, suspension bridge या बोथ ए एंड बी या बोथ ए एंड सी। तो इनमें से क्या सही आंसर होगा?
तो इसका जो सही आंसर वो है Comber bridge and wooden bridge, मतलब डी आंसर। इसका डी आंसर सही होगा, बोथ ए एंड बी, क्योंकि जो कॉम्बरवेयर थे उन्होंने जो ब्रिज बनाया था उसका नाम कॉम्बरवेयर ब्रिज रखा था, कॉम्बरवेयर ब्रिज नाम रखा था उसका, और उसी को ही वुडन ब्रिज भी कहा जाता है। तो मतलब ए एंड बी दोनों इसके सही आंसर है। तो ये आप बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए जानना, तो ये इन्हें प्लीज़ नोट कर लीजिएगा आप अच्छे ढंग से, ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉरेंस असाइलम ये हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थापित किया गया? लॉरेंस असाइलम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लर्क में, एच एल, एच एस में, अलाइड में, कहीं भी पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन कि ये कहाँ पर है स्थापित किया गया है या कहाँ से स्थित है ये इंडिया हिमाचल प्रदेश में। सोलन, शिमला, कसौली एंड डलहौजी। तो मोस्टली इसका जो सही आंसर है वो है हमारा कसौली। कसौली में हमारा लॉरेंस असाइलम कहाँ है? कसौली में। अगर आपसे बात की जाए कि ये हिमाचल प्रदेश में कहाँ है तो आप क्या बोलेंगे? डिस्ट्रिक्ट सोलन में। अगर कसौली ना हो तो आप डिस्ट्रिक्ट सोलन में इसे टिक कर सकते हैं। वैसे जो अगर आपको कसौली दिया हुआ है तो आप लॉरेंस असाइलम को कसौली टिक करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, तो ये मैंने आपको बताया है। तो ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन से, ओ सॉरी यहाँ शॉर्ट क्वेश्चन है, ये कांगड़ा का है कि कांगड़ा के कौन से एरिया में मिल्क चिलिंग सेंटर नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे कि जो कांगड़ा के मिल्क चिलिंग सेंटर है कांगड़ा में, वो कहाँ नहीं है इनमें से? तकरोटा, जलोरी, कोटरा या दगवर या नन ऑफ these, कहीं भी नहीं है। तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारा नन ऑफ these, क्योंकि जो हमारे मिल्क चिलिंग सेंटर है वो इन चारों जगह है, दरकोटा में भी है, जलेरी में भी है, कोटला में भी है और दगवर में भी है। जो हमारा मेन है, जो सबसे मेन चिलिंग सेंटर है वो कौन सा है? दगवर का। ये भी पूछ सकते हैं कि मेन चिलिंग सेंटर कहाँ पे है, तो वो है हमारा दगवर का। बाकी एक क्वेश्चन हो रहा है इससे इंपॉर्टेंट कि हमारी जो मिल्क, मिल्क सप्लाई स्कीम थी, मिल्क सप्लाई स्कीम ये कांगड़ा में कब हुई थी स्टार्ट? ये हुई थी हमारी 1973 में। तो ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपको याद रखना। तो ये थे दोस्तों आज के 10 क्वेश्चन जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आए होंगे ये क्वेश्चंस। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इन्हें शेयर भी करेंगे, क्योंकि शेयर करोगे तभी तो फ़ायदा है औरतों को, और मतलब हर एक बच्चे तक ये पहुँचने चाहिए। तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए, ताकि आने वाले हर एक लेक्चर्स आप तक ईजिली पहुँच सके। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपके 10 में से कितने आए। जो हमारा मेन चैलेंज था आज का कि 10 में से 6 करने थे आपको सही, तो आप बताइए कि आपके कितने आए हैं। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद।